हसन अली की कंपेनी को 25 साल हो जाते हैं उस खुशी में पार्टी रखते हैं सब आये हुए होते हैं पर आलिया और शायका को इन्विटेशन नहीं मिली फिर भी वो दोनों पार्टी में आते हैं यार जस्ट बिकॉज यह एक सीरियल है इसका मतलब यह ने की कुछ भी दिखाए है यानि कि वो लोग यल्दिज और आस्मा की चुबली जो फईदा ने रेकॉर्ड की थी वो उस पार्टी में प्ले कर देंगे कितना आसान है किसी अमेर आदमी की पार्टी को सैबोटेज करना उन दोनों को देख के हसन है कि वो लोग अंदर कैसे आ गए सो फनी साधिक कहत है तब ही यल्दिज और आस्मा की बाते सपीकर पर चलने लगती लगती है वही बाते जो आस्मा ने येल्दिज को चलने लगते जाती जैसे जुनात के साथ जल्दी बच्छा ल antigZA ले जो भी हुआ सबका वीडियो बनाके शाहिका न फएदा को भीज़ दिया घर आते हैं युल्दिस जुनात को बताती है कि वो लोग यूँ ही मजाग कर रहे تھے पर जुनात अपनी ममी पर मजाग करने से गुसा हो जाता है येल्दिस उसे बताती है कि ये सब किसी ने शाजिश की है तभी फईदा आके जुनाइद को ताने मारती है कि उसकी बाते सच हो रही है वो वीडियो इंटरनेट पे भी वाइरल हो गई जुनाइद के जाते ही येल्दिस फईदा की स्माइल देख के समझ जाती है और उसे खीच की गुस्रे में पूछती है कि यह सब तुमने किया ना फरीदा नहीं मानती सुबा फिर से यल्दिस जुनाइट को समझाती है कि किसी ने उसके अगेंस्ट चाल चेल के रिकॉर्ड किया उसकी बाते जुनाइट कहते है कि तुम्हारे साथ ही क्यों होता है यह सब अब वो अपने डैड के पास सफाई देने जा रहा है जाना से पहले थोड़ा चिलाता है तो यल्दिस को हालित की फिली आने लगती है हसन जुनाद से कहते है कि तुम्हारी बीवी थोड़ी समल के क्यों नहीं रह पाती अभी उससे नर्मी मत रखना हाला कि अभी भी जुनाद यल्दिस की तरफदारी करते है चलो ये अच्छा है फिर जुनाद को हसन चांसू से मिलाता है और उसे डिनर पे बुलाने को कहता है वैसे हसन चांसू को बेटी बना के बहुत खुश है बहुत खयाल रखने लगा है उसका उसी वक्त यल्दिस आ जाती है हसन से बात करने क्योंकि उसको बेचानी हो रही थी सफाई पेश करने के लिए जुनाद और हसन उसे अलाओ करते है और जुनाद आफिस चला जाता है उसके जाते ही हसन स्वीटली बात करना बंद कर देता है और यल्दिस से उखडी तरीके से बात करने लगता है उसे कर रात के बारे में पुछता है शाहिका और आलिया के साथ, ताकि हम दोनों अलग हो जाए, मैं आप लोगों को खुश करने के लिए अपने आपको दबा नहीं सकती, तभी हसन उसे स्वीटली बात करने लगते है, और उसे समझाने लगते है, अच्छा तो अब इस चांसु को लेके बात करते है, उसको एक करने के लिए कहा कि वो असल में फिलिज की बेटी है, ताकि वो हसन का दिल जीत सके और फिर शाहिका और आलिया हसन की कमजोरी पर वार कर सके, बतले में उसे वो लोग बहुत बड़ी रकम देने का वादा करते है, जिस वज़े से चांसु मान गई, लास्ट सीन में यल्दि